Hello students, welcome back to SACHIN MATH CLASSES। जैसा कि हमारा एमएससी का मैथ हमने स्टार्ट किया है अभी Advance Abstract Algebra, जो लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी। तो पहले इसके हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स 15 से 20 वीडियो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपके अभी एग्जाम में आने वाली थी, उसके हिसाब से कर रहे हैं। बाद में इसका पूरा सिलेबस भी हम धीरे धीरे कवर करेंगे। ठीक है, आपको नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो नीचे एक टेलीग्राम चैनल दिया हुआ है और एक व्हाट्सएप ग्रुप दिया हुआ है, दोनों पे आपका नोट्स अवेलेबल है। ठीक है, जाके आप ले सकते हो। और एमएससी के मैंने अभी तक अप्रोक्सीमेट 12 से 15 मैथ कंप्लीट करा दिया है यूट्यूब पे, आप जाके वो भी देख सकते हो। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आज की थ्योरम क्या है हमारी, if P is a prime field, क्या है P हमारा क्या दिया हुआ है, एक प्राइम फील्ड दिया हुआ है। देन आइदर हमें प्रूव करना है P हमारा आइसोमॉर्फिक होगा क्या, ओके, और P हमारा आइसोमॉर्फिक होगा Z अपॉन P। अब ये क्या है बेटा, इसको हम जनरेटर भी बोल सकते हैं, आइडियल भी बोल सकते हैं, प्रिंसिपल पे आइडियल भी बोल सकते हैं, जो कि जनरेट हो रहा है। अब ये P किसके इक्वल होगा बेटा, P Z के इक्वल होगा। ये P किसके इक्वल होगा, P Z के इक्वल होगा। तो बेटा बहुत ही इजी थ्योरम है और बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ये याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है ये हमारी। ठीक है, इसको प्रूफ पे चलते हैं पहले। इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा आगे चलते हैं, इसके मेन इसका जो है वो उसके ऊपर चलते हैं बेटा। एक हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें एक मैपिंग डिफाइन करेंगे, एक फंक्शन लेंगे जो कि हमारा कहाँ से जेड से लेके कहाँ जा रहा है, पी तक जा रहा है। बेटा पहले बेसिक थ्योरम का समझना, मैं आपको बिल्कुल बेसिक समझा रहा हूँ। ये कैपिटल पी है, कोई फंक्शन लिया हमने जो कि जेड से लेके कहाँ तक जा रहा है, पी पे जा रहा है। तो ये हमने डिफाइन कर लिया, ये हमारा जेड है, और हमने डिफाइन कर लिया ये हमारा क्या है, पी है। ठीक है, ये फंक्शन जा रहा है यहाँ से, ये हमारा फंक्शन हो गया। ठीक है बेटा, अब जेड हमारा क्या है बताओ, और पी हमारा क्या है। पी हमें पता है बेटा प्राइम फील्ड है, क्या है पी हमारा प्राइम फील्ड है, और जेड क्या है, सेट ऑफ इंटीजर, क्या है, सेट ऑफ इंटीजर है हमारा जेड, और पी क्या है, प्राइम फील्ड है। ठीक है बेटा, अब याद रखना इसमें हम मान लेते हैं कि इस एन सेट ऑफ इंटीजर होगा, क्या होगा इसमें, एन सेट ऑफ इंटीजर होगा, और इसमें प्राइम, प्राइम का मतलब क्या है बेटा, जब मैंने बताया था प्राइम फील्ड, जहां पे फील्ड प्राइम फील्ड आ जाए तो उसके पास मल्टीप्लिकेटिव, याद रखना मल्टीप्लिकेटिव और एडिटिव, एडिशन में दोनों में आइडेंटिटी होगी, तो मल्टीप्लिकेटिव में वन होगी, वैसे इसके पास जीरो होगी, एडिशन में क्या होगी, जीरो। तो हम मान लेते हैं मल्टीप्लिकेटिव में इसके पास एक यूनिटी, यूनिटी मैंने बताया ना जीरो और वन क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन में वन यूनिटी होती है और एडिशन में जीरो होती है। तो हम मान लेते हैं मल्टीप्लिकेशन का लेके चलेंगे, यहाँ पे क्या है हमारा वन है। ये इतना डायग्राम में भी याद रखना, आगे का कैसे क्या है मैं आगे आपको आने वाले टाइम में जब आगे आगे थ्योरम करेंगे तब मैं इसको समझाऊंगा, अभी इतना डायग्राम रखना। ठीक है, अब थ्योरम के प्रूफ के ऊपर चलते हैं बेटा, प्रूफ यहाँ से शुरू हो गया है। ठीक है, तो पी हमारा क्या है बेटा, प्राइम फील्ड है, वन बी वन क्या है हमारा, मल्टीप्लिकेटिव यूनिटी ऑफ पी है, मैं जो कि आपको बताता हूँ। जेड क्या है, रिंग ऑफ इंटीजर है। यहाँ तक किसी को समझ में नहीं आया तो मेरे को बता सकता है। उसके बाद हमने क्या कर लिया, एक जेड हम सॉरी एक हमने फंक्शन लिया जो कि जेड से लेके कहाँ तक जा रहा है, जेड से लेके पी तक जा रहा है, हमने एक डिफाइन कर लिया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इसको याद रखना।
ठीक है, अब मैंने क्या बताया, जब ये है हमारा फंक्शन लिया हमने जो जेड से पी तक जा रहा है, तो इसको लिखने का तरीका क्या होगा, अगर हम इसको लिखेंगे एफ को अगर हम एम पे लगाएं तो हमारा क्या आएगा, एम मल्टीप्लाई वन, ये इसका लिखना का है। और एम हमारा किससे बिलोंग करेगा, जेड से, और वन हमारा क्या है, पी से बिलोंग करेगा, क्योंकि यूनिटी ऑफ पी है। ये चीज याद रखना, ये इसको लिखने का तरीका है, ये इसको लिखने का तरीका है बेटा। ये यहाँ पे हमने इसको लिख दिया, एम हमारा जेड से बिलोंग कर रहा है, वन हमारा पी से बिलोंग कर रहा है, वन क्या है हमारा यूनिटी ऑफ पी है, जो कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ इसके बारे में। अभी हमें क्या करना है, हमें इसको एफ को, जो एफ है, जो ये एफ है बेटा, इसको हमें रिंग होमोमॉर्फिज्म प्रूव करना है। अब वो कैसे करते हैं, हमने यहाँ से जो जड़ है उससे दो एलिमेंट उठा लिए, एक एम और एक एन, दो एलिमेंट उठाए, ठीक है। अब एफ एम को आपने क्या लिखा अभी थोड़ी देर पहले, एम डॉट वन। अब दो उठाए तो दो को कैसे लिखेंगे, एक बार प्लस में लिखना पड़ेगा और एक बार मल्टीप्लाई में, क्योंकि दोनों आइडेंटिटी है इसके पास। प्लस में लिखा, इसको कैसे लिखोगे बेटा, सेम लिखेंगे, बताओ, m plus n multiply one, one तो करना पड़ेगा मल्टीप्लाई में। फिर इसको कैसे लिखोगे बेटा, ये तो नॉर्मल सी बात है, इसको तो लिखना ही पड़ेगा। आगे फिर इसको कैसे लिखोगे, m की मल्टीप्लाई एक बार वन के साथ, n की मल्टीप्लाई एक बार। इसको क्या लिखते हैं बेटा, थोड़ी देर पहले तो आपने एफ एम लिखा, और इसको क्या लिख देंगे, एफ एन। फिर हमने मल्टीप्लाई, हमने एडिशन में किया, अब हम इसको किसको में करेंगे, मल्टीप्लिकेशन में। मल्टीप्लिकेशन में किया तो डॉट वन, इसकी एक बार वन एक बार एन, तो ये हमारा क्या है एफ एन, और ये हमारा एफ एन, तो ये भी हमारा, तो दोनों कंडीशन हम इस F N M plus N को हम दो पार्टों में डिवाइड करके अलग अलग लिख सकते हैं, और एफ एन को भी दो पार्टों में अलग अलग लिख सकते हैं, मतलब इन दोनों को अलग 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 पार्टों में हम लिख सकते हैं। तो हम बोल सकते हैं एफ क्या होगा हमारा, होमोमॉर्फिज्म रिंग होगा ही होगा, होमोमॉर्फिज्म हमारा प्रूव हो गया, हम होमोमॉर्फिज्म ही चाहिए हमें। अब ये बोलोगे सर ये होमोमॉर्फिज्म हमें क्यों चाहिए था, मैं देखो मैं बताता हूँ होमोमॉर्फिज्म हमें क्यों चाहिए था, क्योंकि जो आप बता रहे हो जेड अपॉन पी जो जनरेटर है, ये तभी होगा जब ये नीचे वाला तभी आएगा तब हमारे पास कोई कर्नल क्या होगा, कोई कर्नल आएगा। तो इसलिए मैंने इसको होमोमॉर्फिज्म प्रूव किया, इसको मैंने यहाँ पे होमोमॉर्फिज्म प्रूव किया। अब हमें पता चल गया ये होमोमॉर्फिज्म फंक्शन हमारा है, तो हमारा क्या एक कर्नल आएगा, क्या रहेगा एक कर्नल, कर्नल ऑफ एफ, जो कि किसके इक्वल रहेगा, आई के। अब ये कर्नल ऑफ एफ की डेफिनेशन क्या होती है, आप लोगों ने पढ़ा है। कर्नल ऑफ एल एन, हमारा कोई एन लेंगे हम जेड से, कोई एन उठाएंगे हम जेड से, कोई एन रहेगा जो जेड से बिलोंग करेगा, और उस पर अगर उस, उस किसी फंक्शन में अगर एन डालेंगे, ये फंक्शन ऑफ एन निकालेंगे तो वो किसके इक्वल आएगा बेटा, जीरो के इक्वल आएगा। और एफ ऑफ एन को आपने अभी लिखा n into one is equal to zero, ये होता है कर्नल। मैं कर्नल की डेफिनेशन लिखा है यहाँ पे, याद रखना, ये कर्नल की डेफिनेशन लिखा है मैंने। कर्नल क्या होता है, कोई हमने एन उठाया जेड से और किसी फंक्शन में वो एन पुट किया तो वो जीरो आ रहा है, और एफ ऑफ एन की वैल्यू क्या है, एन, ये हमारा जीरो है, एन मल्टीप्लाई वन हमारा जीरो है। और हमें सबको पता है कि जो कर्नल ऑफ एफ है वो क्या है, आइडियल है बेटा, आइडियल ऑफ जेड है, सभी को पता है कर्नल ऑफ एफ है वो क्या है, आइडियल ऑफ जेड है। अगर kernel of F ideal of Z है तो जेड क्या होगा हमारा बेटा, सिंपल सी बात, जेड हमारा क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल डोमेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल इंटीग्रल डोमेन हो जाएगा हमारा, सिंपल सी बात है। और अगर ये हमारा जेड है, हमारा पीआईडी है, तो हमारा कर्नल ऑफ एफ भी क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल आइडियल हो जाएगा। कर्नल ऑफ एफ भी क्या हो गया, ये सब बीएससी की थ्योरम है बेटा, मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बोल रहा। कर्नल ऑफ एफ भी क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल आइडियल हो जाएगा। अगर kernel of F principal ideal हो रहा है तो हम बोल सकते हैं कि कोई क्यू, कि कोई क्यू हमारा जेड से बिलोंग करेगा, क्यू क्यू कोई हमारा जेड से बिलोंग करेगा, जो कि अब यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज शुरू हो जाती है बेटा। अब क्या वो हमारा जेड से बिलोंग करेगा तो यहाँ पे हमारा क्या हो सकता है, अब क्या वो हमारा बिलोंग कर गया जेड से, तो हम लिख सकते हैं कि कर्नल ऑफ एफ है, इसको ये क्या जनरेट करेगा। इसका मतलब क्या है बेटा, ये जनरेट कर रहा है, तो ये कर्नल ऑफ एफ कहाँ से जनरेट हो रहा है, इस क्यू से जनरेट हो रहा है। फिर आपने एक थ्योरम पढ़ी थी, fundamental theorem of ring homomorphism, BSc class में, क्या थी, Z upon kernel of F हमारा आइसोमॉर्फिक होगा एफ जेड के, और एफ जेड हमारा कंटेन किस में कर रहा है, पी में कर रहा है। अब यहां से केस अराइज हो जाता है इस क्यू के लिए, जो ये क्यू जो जनरेट कर रहा है बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद रखना। तो ये क्यू जनरेट कर रहा है, सारा खेल अब इसके ऊपर डिपेंड कर जाता है। अब सबसे पहले तो मैं इस क्यू की वैल्यू क्या ले लूँ, जीरो ले लूँ, केस अराइज हो गया यहाँ से। केस वन में मैंने क्यू ले लिया, जीरो ले लिया, और हमें पता है क्यू अगर हम जीरो लेते हैं तो ये कर्नल ऑफ एफ क्या हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। कर्नल ऑफ एफ जीरो हो जाएगा, और कर्नल ऑफ एफ किसका हमारा आइडियल है, आई का मतलब क्या है बेटा, आइडियल, मैंने यहाँ पे इसीलिए लिखा आई, ठीक, क्योंकि हमें पता है कर्नल ऑफ एफ क्या है, आइडियल ऑफ जेड है, तो आइडियल ऑफ जेड ये क्या जीरो हो जाएगा। जब ये जीरो हो गया तो हमारे पास यहाँ पे क्या बचेगा, Z is isomorphic to F Z बच जाएगा बेटा, सिंपल सी बात है, ये हमारा यहाँ पे बचा। अब ये जेड है देखो, अब क्या मतलब क्या हो गया कि एफ हम एफ कोई फील्ड है, F is a field quotient of integer of Z है यहाँ पे। अब देखो क्यूसेंट फील्ड की मैं आपको यहाँ पे क्यूसेंट फील्ड की डेफिनेशन देखो, नोट्स में देखो पहले चलते हैं, हमने लेट किया ये क्या है, मतलब क्यूसेंट फील्ड का डेफिनेशन, इसको नोट करके रखना, आपके एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं टू मार्क्स में। अभी हमने एफ लिया, एफ बी एनी फील्ड और ring of quotient field of F is given by, इसकी एक डेफिनेशन है K is equal to A by B, A और बी किससे बिलोंग करेंगे, एफ से, और नीचे वाला कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होगा। हमारा क्या है यहाँ पे क्यू इंटीजर के लिए, इंटीजर के लिए क्या होगा, ए और B, A upon B, A और बी हमारा यहाँ पे जेड से, क्योंकि हमारा जेड से बिलोंग कर रहा है ना ए और बी, क्योंकि हमारा इंटीजर से था।
जेड से बिलोंग कर रहा था, और P is not equal to zero. ये हमारी इसकी डेफिनेशन रहेगी, यहाँ पे हम इसको अप्लाई करेंगे अभी, याद रखना इसको। अगर ऐसा है, इस क्यूसेंट फील्ड की डेफिनेशन ये थी, मैंने बताया आपको, एफ हमारा कोई भी let capital F be the any field, the quotient field of F is given by, इस प्रकार से रहेगा। अब यहाँ पे देखो हमने सेम चीज लिखा, let F be the field of quotient of integer of F Z. हमारे पास किसकी एफ जेड की है, मैं पहले ही बता दिया क्योंकि इंटीजर की थी। अब यहाँ पे याद रखना, जब ये है तो हम लोगों को पता था कि हमारा जो स्मॉल एफ जेड है वो कंटेन किस में कर रहा था, पी में कर रहा था, और स्मॉल एफ जेड हमारा अभी किस में जा रहा है, एफ हमारा एफ, एफ में जा रहा है, तो एफ हमारा कंटेन कर गया पी के अंदर। यहां तक बताओ हमारा, मेरे को किस में समझ में नहीं आया, ठीक है। अब दूसरा देखो, हमारे, हमें प्रूव क्या करना है, यहाँ पे हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा था। देखो यहाँ पे हमें प्रूव क्या, हमें यहाँ क्या आया था, Z is isomorphic to F Z, अरे लेकिन हमने ये प्रूव नहीं करना, हमें पहले पार्ट में P is isomorphic to Q prove करना है पहले पार्ट में। देखो चलते हैं थ्योरम के पहले पार्ट में, हमें P क्या करना है, आइसोमॉर्फिक टू क्यू प्रूव करना है। तो इसलिए हम क्यू का मेन मुद्दा है कि क्यू क्या है, इसलिए मैंने ये क्यूसेंट फील्ड लगाया है यहाँ पे, ठीक है। अब ये हो गया। अब since Q is the field of quotient of integer Z, अब क्यू क्या है हमारा यहाँ पे मैंने समझाया ना क्यू पे मैं क्यों आ रहा हूँ, Q is the field of quotient of integer of Z है, ठीक है। अब यहाँ पे जब है तो जेड हमारा किसके आइसोमॉर्फिक होगा, एफ जेड के, ये अभी आपने प्रूव किया थोड़ी देर पहले ही। अरे मैं नहीं बोल रहा यार, तुम लोग याद नहीं रखते। जेड हमारा आइसोमॉर्फिक है एफ जेड के, सभी को पता है। और जेड हमारा जो जेड है ये किसका क्यूसेंट है, आप सभी को पता है क्यू का। और एफ जेड किसका क्यूसेंट है, बताओ बताओ बताओ, एफ का क्यूसेंट है, सभी को पता है ना। अरे इस जेड का क्यूसेंट कौन है, क्यू है, आपने बोला यहीं पे। एफ जेड का क्यूसेंट कौन है, आप सभी को पता है एफ। और एफ किसमें, Q is isomorphic to F, और एफ किसमें कंटेन कर रहा है बेटा, पी में कंटेन कर रहा है, बताओ, ठीक है। और पी हमारा क्या है यहाँ पे, प्राइम फील्ड। पी क्या है हमारा, प्राइम फील्ड। और आप सभी को पता है प्राइम फील्ड क्या होता है, जिसकी कोई भी सब फील्ड नहीं होती। देखो लिख देता हूं, जिसकी कोई भी सब फील्ड नहीं होती, ठीक है, जिसकी कोई भी सब फील्ड नहीं होती तो मतलब सिंपल सी बात हो गया। अब हमारा एफ हमारा कंटेन नहीं करेगा पी के अंदर, एफ हमारा पी के इक्वल होगा। एफ क्या होगा हमारा, पी के इक्वल होगा। और एफ को आपको पता ही है, एफ इसका मतलब एफ हमारा पी के इक्वल होगा, तो हम लिख सकते हैं पी इज हमारा आइसोमॉर्फिक होगा क्यू के।
क्या लिख सकते हैं, पी हमारा क्या होगा, आइसोमॉर्फिक होगा क्यू के, क्योंकि एफ कंटेन नहीं करेगा बेटा अब, क्योंकि सब फील्ड होती ही नहीं। जब सब फील्ड होती ही नहीं तो एफ हमारा कंटेन पी के अंदर करेगा ही नहीं, जब करेगा ही नहीं तो हमारा एफ किसके इक्वल होगा, पी के इक्वल होगा, और जब एफ पी के इक्वल होगा तो हम बोल सकते हैं पी हमारा आइसोमॉर्फिक होगा क्यू के। ठीक है, अब केस टू पे चलते हैं बेटा। क्यू की वैल्यू हम ले ले वन, अभी जीरो लिया। अब क्यू की वैल्यू जब हमें पता है, जब तो क्यू की वैल्यू वन लेंगे तो हमें लिखना पड़ेगा एफ क्यू, एफ क्यू मतलब हमें वन पुट करना पड़ेगा, और ये हमारा क्या आ रहा है, जीरो। अब ये जीरो क्यों आया, आप लोगों का क्वेश्चन अराइज हो, अरे आप सभी को पता है क्या वो हमने क्या लिया था, कर्नल ऑफ एफ। अब किसी भी, अब याद रखना, कर्नल के एलिमेंट पे अगर एफ को लगाओगे तो वहां जीरो ही आएगा। क्या है, कर्नल के एलिमेंट पे अगर एफ को लगाओगे तो वो हमेशा क्या आएगा, जीरो ही आएगा, इसलिए मैंने एफ वन को क्या लिखा, जीरो। अब एफ वन को आप देखो, जब एफ एन को क्या लिख रहे थे, एन मल्टीप्लाई वन, तो यहाँ एफ वन आ गया तो क्या हो जाएगा, वन मल्टीप्लाई वन। अब वन मल्टीप्लाई वन हमारा जीरो आएगा, कभी भी नहीं आएगा। वन मल्टीप्लाई वन जीरो के इक्वल आएगा, कभी नहीं आएगा, क्योंकि एफ वन तो क्या जीरो है। अब एफ वन जीरो कैसे आया यार, मैं अभी रीजन बताया, कर्नल के एलिमेंट पे, कर्नल के एलिमेंट पे अगर एफ लगाओगे तो वो हमेशा जीरो आएगा बेटा। तो ये एक साइड वन आ रहा है, एक साइड जीरो आ रहा है, तो ये कंडीशन क्या हो गई, गलत आ गई। कंट्री ये मैथ में होता ही नहीं, तो क्या वो हमारा जी वन के इक्वल तो कभी नहीं होगा, ये चीज याद रखना। क्या है, क्या वो हमारा वन के इक्वल नहीं होगा, तो this this case is no exist, क्या वो हमारा वन नहीं होगा, ये केस हमारा एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। अब चलते हैं केस नंबर थर्ड के ऊपर। तो अब केस थर्ड में क्या है बेटा, केस थर्ड हमें अभी एक ही चीज प्रूव करना बचा है। हम केस थर्ड में क्या करेंगे, in this case we claim that कि क्या क्या है हमारा एक प्राइम नंबर है। ठीक है, हमें क्या प्रूव करना है इस केस में कि हम क्लेम करेंगे कि क्या वो क्या है, एक प्राइम नंबर है। अगर प्राइम नंबर आ जाएगा तो जेड अपॉन जो जनरेट कर रहा था जेड अपॉन पी, जो क्यूसेंट ग्रुप था वो आइसोमॉर्फिक हो जाएगा हमारा पी के। तो हमारा सबसे पहले मोटो वही है, हमारा क्या था, Z upon P is isomorphic to P. हमारा ये हमें अभी ये प्रूव करना सेकंड पार्ट। तो इसके लिए हमें क्या दिखाना पड़ेगा, क्या को क्या दिखाना पड़ेगा, प्राइम नंबर दिखाना पड़ेगा। तो ये अब कैसे प्रूव होगा, हम यहाँ पे लेके चलेंगे कि क्या वो क्या है, एक प्राइम नंबर नहीं है। अगर क्या वो प्राइम नंबर नहीं है और वो लास्ट में हमें यही निकल के आ गया क्या वो प्राइम नंबर है, वो गलत आ गई, ये चीज हम लेके चल रहे हैं और बाद में ये गलत आ गई तो हमें पता चल जाएगा कि क्या वो क्या है, एक प्राइम नंबर है। ठीक है, तो अगर क्या वो हमारा प्राइम नंबर लेके चल रहे हैं, नहीं है मतलब नोट लेके चल रहे हैं, तो हमारा क्या क्या होगा, दो नंबर का मल्टीप्लाई होगा। क्या वो क्या होगा, दो नंबर का मल्टीप्लाई होगा अगर प्राइम नंबर नहीं है तो। और इसमें जो ये क्यू वन है बेटा, ये हमारा एक से तो छोटा होगा, वन से तो छोटा होगा, बट वन से तो बड़ा होगा बट क्यू से छोटा होगा। सिमिलरली हमारा क्यू टू क्या होगा, हमारा क्यू से तो छोटा होगा बट वन से बड़ा होगा। ये हमारी कंडीशन को बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, इन कंडीशंस का आगे हम दोनों का यूज करेंगे। अब आप सभी को पता है कि जो एफ क्यू है, देखो आप सभी को पता है एफ ऑफ क्यू क्या है, जीरो है, क्योंकि अब आगे पढ़ लिया, देखो मैं आपको पीछे भी दिखा देता हूँ। एफ ऑफ क्यू आपको पता है जीरो के इक्वल है, पहले भी मैंने आपको ये चीज़ें सारी पढ़ा दी है। एफ ऑफ क्यू की वैल्यू क्या है हमारी, जीरो है। अब देखो आगे, जब ये आपको पता है कि एफ ऑफ क्यू क्या है हमारा जीरो है, तो इसको एफ क्यू की वैल्यू क्या ली हमने, क्यू वन क्यू टू, इसमें पुट करो F Q one Q two. जब करोगे तो इसको ये, इसको ओपन कैसे करते हैं, एफ क्यू वन क्यू क्यू वन क्यू टू क्या है, होमोमॉर्फिज्म है, और क्यू टू, इनको अलग अलग ओपन करोगे तो क्या होगा, Q one dot one unity के साथ क्यू टू डॉट वन, ऐसे करो ओपन। और आप सभी को पता है एफ क्यू किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है, तो ये किसके इक्वल होंगे, जीरो के इक्वल होंगे। जब ये दोनों जीरो के इक्वल होंगे, या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, आइदर ये या फिर ये। अब मान लेते हैं हम थोड़ी देर पहले कि क्यू वन डॉट वन जीरो है, तो हम पता है ये आया कैसे, हमें पता है कि जब एफ क्यू वन जीरो हुआ तभी तो ये जीरो आया। ये जीरो कहाँ से आई, जब हमारा एफ क्यू वन जीरो हुआ तभी तो ये वैल्यू आई हमारी। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो क्यू वन है वो कहाँ से बिलोंग कर रहा है, कर्नल ऑफ एफ से बिलोंग कर रहा है, आप सभी को पता है। और आप सभी को पता है कि जो कर्नल ऑफ एफ है उसको कौन जनरेट कर रहा है बेटा, क्यू जनरेट कर रहा है। मैं यही चीज तो लिख रखा है यहाँ पे, क्यू वन हमारा किसमें बिलोंग किया, कर्नल ऑफ एफ में, और कर्नल ऑफ एफ को कौन जनरेट कर रहा है, क्यू जनरेट कर रहा है। और जो जनरेट करता है वो किस प्रकार का एलिमेंट होता है, क्यू टू टाइप का होता है। ये मैं आपको पीछे भी पढ़ाया है। तो क्यू वन हमारा किसके इक्वल हो गया, क्यू टी। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं बेटा, Q one upon Q is equal to T भी लिख सकते हैं। अब ये देखो, अब कंडीशन देखो, यहाँ पे हमारा क्यू वन है और ये क्यू है बेटा, क्यू वन हमारा छोटा है क्यू से। अब हम थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं क्यू वन छोटा है बेटा टू, और क्यू हमारा मान लेते हैं सिक्स। अरे टू सिक्स को डिवाइड करेगा बेटा, नहीं करेगा ना, क्योंकि क्यू वन हमारा छोटा है क्यू से। तो ये कंडीशन क्या होगी, कॉन्ट्राडिक्शन, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। अब लेते हैं क्यू टू जीरो है, तो क्यू टू में भी सेम हमारा क्यू टू अपॉन क्या आएगा, तो ये भी कॉन्ट्राडिक्शन आएगा, क्योंकि क्यू टू भी हमारा क्यू से छोटा है, तो उसको भी डिवाइड करके देखें तो वो भी एक कंडीशन कंट्राडिक्शन आ गई, दोनों हमारी कंट्राडिक्शन आ गई। और हमने लिया था जेड नॉट प्राइम, तो मतलब इसका मतलब क्या है, जेड तो हमारा प्राइम आ गया, जेड इज प्राइम, दोनों कंडीशन गलत आ गई है हमारी। तो हम लिख सकते हैं क्यू क्या है हमारा, सॉरी जेड, जेड हमारा क्या है, प्राइम नंबर है। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। जब जेड हमारा प्राइम है, पी हमारा प्राइम है, हम सभी को पता है, तो जेड किसके इक्वल हो गया हमारा, पी के इक्वल हो गया। और जब अभी तक कर्नल ऑफ एफ को कौन जनरेट कर रहा था, हमारा क्यू जनरेट कर रहा था, अब कर्नल ऑफ एफ को कौन जनरेट करेगा, पी जनरेट करेगा, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है। अब हम लेके क्या चल रहे थे, थ्योरम हमारी क्या थी कि Z upon kernel F is isomorphic to F Z containing P. अब कर्नल ऑफ एफ किसके इक्वल हो गई बेटा, यहाँ पे हमारी पी के, क्योंकि पी जनरेट कर रहा है। और हमें पता है पी क्या है, एक प्राइम फ़ील्ड है। पी क्या है, एक प्राइम फ़ील्ड है। तो पी प्राइम फ़ील्ड है तो उसकी कोई सब फ़ील्ड तो होगी ही नहीं, ये बिल्कुल क्लियर बात है। तो एफ़ ऑफ़ जेड हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, पी के इक्वल हो जाएगा, कैपिटल पी के इक्वल हो जाएगा। जब ये कैपिटल पी के क्यों हुआ, क्योंकि हमारा प्राइम फ़ील्ड दिया हुआ है, प्राइम फ़ील्ड की कोई सब फ़ील्ड नहीं होती है। जब प्राइम फ़ील्ड की कोई सब फ़ील्ड नहीं होती है तो हम लिख सकते हैं जेड अपॉन पी, और जो एफ़ जेड किसके इक्वल हो जाएगा, पी के इक्वल हो जाएगा। तो ये किसके आइसोमॉर्फिक होगा, पी के। यही तो हमें प्रूव करना था यहाँ पे। तो बेटा ये बहुत ही इजी थ्योरम है, बस जो इसके बेसिक कंसेप्ट है ना बस वो क्लियर करना है आपको, बाकी इस थ्योरम में कुछ नहीं है। नेक्स्ट थ्योरम में हम फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे, जो हमारी नेक्स्ट थ्योरम है, let L be the finite extension of K and K is the finite extension of F, then L is a finite extension of F and L comma F। ये हमारी नेक्स्ट थ्योरम, इसका हम ये प्रूफ रहेगा। इसका दूसरा नाम बेटा ये भी रहेगा। ये हम नेक्स्ट लेक्चर में इस थ्योरम को हम आपके सामने लेकर आएंगे।
और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ,
ये सभी को पता है, हमारे पास एमएससी के कितने मैथ मैंने अभी तक पढ़ा दिया सबको पता है। Mechanics Math पढ़ाया, Calculus Of Variation पढ़ाया, पार्शियली Differential Equation पढ़ाया, उसके बाद Fluid Mechanics and Seismology math जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, फिर Mechanics Of Solid मैंने पढ़ाया, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल पढ़ाया, Complex Analysis पढ़ाया, Discrete Mathematics and Integral Equation and boundary value problem. और अभी हमारा क्या चल रहा है, Advance Abstract Algebra हमारा यहाँ पे रनिंग है। तो बेटा ये सारे मैथ मेरे YouTube channel SACHIN MATH CLASSES, जो कि आपको यहाँ पे लोगो भी मैंने दिखा रखा है, यहाँ पे जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको सारी चीज़ें मिलेगी। और हाँ, यहाँ पे आपको वीडियो चाहिए सारी, तो ये सारी चैनल के ऊपर दिखा ना, इसकी मैंने मैकेनिक्स की 15 वीडियो, Calculus of 19, Partial Difference की 15 वीडियो, Mechanics Of Solid की 45 वीडियो, मैकेनिक्स की 33 वीडियो, डिस्क्रीट की 54, Integral Equation की 34, कॉम्प्लेक्स की 23, ऑर्डिनरी 22। इस प्रकार से जितनी वीडियो इसमें जो जो आपके सिलेबस मेरे पास सेंड करते जाता है वो वो वीडियो मैं इस पर बना के डालता रहता हूँ, इन्हीं प्लेलिस्ट में ऐड करता रहता हूँ। और ये सारी प्लेलिस्ट आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगी, ये सारी है ना, सारी की जो वीडियो है ना ये नीचे मिल जाएगी। और आपको एक व्हाट्सएप, ये तो आप नोट्स लेना है तो इस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ओनली व्हाट्सएप, इस पर कॉलिंग फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, ओनली व्हाट्सएप है ये नोट्स के लिए बेटा, तो आप जाके यहाँ भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और ये सारी प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके ले सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना बेटा, क्योंकि आपको सारे वीडियो ऑडियो सब कुछ यहाँ से आपको मिलता रहेगा बेटा, ठीक है। Thank you.